दोस्तों नमस्कार। मेरे साथ खड़े हुए हैं शक्ति सिंह जी। शक्ति सिंह जी बांदीकुई और इनके साथ सभी इनके संगठन के मेंबर्स हैं। संगठन का नाम है करणी सेना। करणी सेना का जब नाम आता है राजस्थान में या हिंदुस्तान में तो अच्छे अच्छे डर जाते हैं, कारण कि संजय लीला भंसाली भी डर गया था करणी सेना से। चलो अभी हम कोई ऐसी बात नहीं कर रहे हैं, बट करणी सेना के प्रदेश के उपाध्यक्ष है सर। मैंने सुना कि चित्तौड़ में बहुत बड़ा कोई आयोजन होने जा रहा है, आप उस आयोजन के संबंध में बतावें।
तेईस सितंबर को तेईस सितंबर को चित्तौड़ की धरती पर जौहर स्वाभिमान सम्मेलन आयोजित किया जा रहा है, जिसमें पूर्व में यदि अगर आपको ध्यान हो तो फिल्मों के माध्यम से अभी एक साल पहले फिल्मी दुनिया में बैठे हुए लोगों ने कपोल कल्पित बातों के आधार पर जो मेवाड़ के महान चरित्र को, मेवाड़ का जो पूजनीय धरती है, उसे खराब करने की जो कोशिश की थी, चरित्र हनन करने की कोशिश की थी, उसका पूरे देश में कश्मीर से कन्याकुमारी तक और अटक से लेकर कटक तक एक बड़ा भारी विरोध प्रदर्शन हुआ और जिसके परिणाम स्वरूप इतना तक हुआ कि चित्तौड़ के किले के गेट बंद हुए आज़ादी के बाद में पहली बार देश के इतिहास में एक बड़ा विरोध प्रदर्शन दर्ज किया गया कि कपोल कल्पित बातों के आधार पर आप हमारे महान इतिहास को खराब नहीं कर सकते, हमारे धर्म को, हमारी संस्कृति को खराब नहीं कर सकते और बड़ा विरोध प्रदर्शन हुआ। पूरे देश का राजपूत, पूरे देश का खुददार हिंदुस्तानी जहां एक साथ खड़ा हुआ था, वो पूरे देश के खुददार हिंदुस्तानी स्वाभिमानी नागरिक इस चित्तौड़ की धरती को 23 सितंबर को नमस्कार करने के लिए, इस चित्तौड़ की मिट्टी का तिलक करने के लिए पूरे देश के खुददार हिंदुस्तानी यहाँ पर आना चाह रहे हैं। इसी उपलक्ष्य में 23 सितंबर को जौहर स्वाभिमान सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है।
सर, मुझे आप अपनी कर्मी करणी सेना के बारे में भी और भी नई चीज़ दें। हालांकि जबकि मैं कोई अभी राजनीतिक प्रश्न नहीं पूछना चाहता हूँ, लेकिन पूरा राजस्थान में तो अभी चुनाव आने वाले तो कई तरह के समीकरण बैठ रहे हैं कि ये होगा वो नहीं होगा। ठीक है, आपको अच्छा लगे तो राजनीतिक सवाल दे, बट करणी सेना का मुख्य उद्देश्य राजस्थान में क्या है और राजपूतों के प्रति क्या है? और राजस्थान में तो कई सारी जातियाँ हैं, तो आप करणी सेना का मुख्य उद्देश्य बताइए।
श्री राजपूत करणी सेना आज से 12 वर्ष पूर्व 23 सितंबर 2006 को जब स्थापना हुई थी तो 11 उद्देश्यों को लेकर श्री राजपूत करणी सेना की स्थापना की थी, जिनमें धर्म, इतिहास, संस्कृति का संरक्षण, उपेक्षित को आरक्षण, आरक्षित को संरक्षण, इन तमाम मुद्दों को लेकर राजपूत आरक्षण को लेकर जब करणी सेना बनी, उनमें से दस उद्देश्यों की लगभग पूर्ति हो चुकी है। एक आरक्षण का जो विषय है उस पर आज भी सफलता कहीं नहीं मिल पाई। और जहाँ तक बात यदि अगर राजपूत की है तो श्री राजपूत करणी सेना राजपूत के अलावा भी इस देश के लिए, धर्म के लिए, इतिहास के लिए, संस्कृति के लिए, छत्तीसों कौमों के संरक्षण के लिए हमेशा खड़ी रही, तत्पर खड़ी रही। आज से दस वर्ष पूर्व जब ब्राह्मणों के ऊपर जयपुर की धरती पर लाठीचार्ज किया गया तो ये श्री राजपूत करणी सेना ही थी जो हरावल दस्ते में खड़ी रही, अग्रिम दस्ते में खड़ी रही और जयपुर की धरती को ऐतिहासिक रूप से बंद कराया। चाहे जयपुर रॉयल फैमिली की प्रिंसेज और राजस्थान की बेटी बचाओ अभियान की ब्रांड एम्बेसडर प्रिंसेस दिया कुमारी के अपमान का मामला हो, चाहे अनेकानेक बत्तीस बत्तीस घरों को, गरीबों के घरों को जला देने का सामड़ाऊ कांड हो, चाहे 19 वर्ष के एक युवक चतुर सिंह के फर्जी एनकाउंटर का मामला हो, चाहे आनंदपाल के एनकाउंटर के पश्चात जो दरिंदगी की गई उसके विरोध में जब आम नागरिक खड़ा हुआ पूरे राजस्थान में, उसको लेकर हो, श्री राजपूत करणी सेना हरावल दस्ते में खड़ी रही। और तो और मेवाड़ की महासती माँ पद्मिनी का जब चरित्र हनन किया जा रहा था एक अखबार के माध्यम से रणवीर सिंह के द्वारा कि मैं अलाउद्दीन खिलजी का रोल करूंगा और दीपिका पादुकोण माँ पद्मिनी के रोल में होंगी और हम लव सीक्वेंस करेंगे, खून सूख गया हमारा। तब उनको खूब सारी चिट्ठियां लिखी, मेल किए, टेलीफोन किए, लेकिन वो नहीं माने। तब उनको सबक हम मिलने ही के लिए ही गए थे, लेकिन नहीं माने। तब उन्हें सबक सिखाते हुए कि ये हमारा मेवाड़ की धरती है, पूर्वजों ने सिर कटाए थे, अपने रक्त से अपना बलिदान दिया था, रक्त से लिखे हुए इतिहास को काली स्याही से वापस नहीं लिखने देंगे, जो वास्तविक इतिहास है उसे दिखाया जाए। महासती माँ पद्मिनी, जिनका नाम लेते के साथ ही आंखों में एक अलग ही चमक आ जाती है, सिर श्रद्धा के साथ में झुक जाता है, उनकी इस पवित्र धरती को नमन करने के लिए पूरे देश के स्वाभिमानी लोग यहाँ पर आ रहे हैं। उसी के लिए 23 सितंबर को अधिक से अधिक संख्या में सभी पधार कर इस जौहर स्वाभिमान सम्मेलन को सफल बनाएं।
सर, ये जो सम्मेलन हो रहा है लगभग कितने हज़ार लोग यहाँ आएंगे और क्या एक दिन का ही प्रोग्राम है या क्या तैयारी है?
तेईस सितंबर जौहर स्वाभिमान सम्मेलन एक दिवसीय कार्यक्रम है श्री राजपूत करणी सेना की बारहवीं वर्षगांठ के ऊपर। हर वर्ष जो वर्षगांठ मनाई जाती है, लेकिन इस बार चूंकि बारहवीं वर्षगांठ है और अभी एक साल पूर्व जिस तरह के अनेकानेक कांड हुए और माँ पद्मिनी के इतिहास को ख़राब करने की कोशिश कर ली, आने वाले समय में कहीं ऐसा ना हो कि ये फिल्मी दुनिया में बैठे हुए लोग जो एसी ड्राइंग रूम के अंदर 12 बाई 12 के कमरे के अंदर बैठकर कपोल कल्पना के कल्पना के आधार पर हमारे महान थाती को, हमारी महान विरासत को, हमारे पूर्वजों के इतिहास को जो खराब करने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसे में उस महान विरासत को बचाए रखने के लिए, उन पूर्वजों की महान थाती को बचाए रखने के लिए एक झंडे के नीचे आकर सभी इस चित्तौड़ की धरती को श्री राजपूत करणी सेना की बारहवीं वर्षगांठ पर एक दिवस पर सुबह 11 बजे से कार्यक्रम शुरू होगा, जो शाम तक चलेगा, प्रणाम करेंगे, ये एक दिन का कार्यक्रम होगा।
ये सिर्फ राजस्थान से लोग आएंगे या और भी कहीं से?
पूरे देश के लोग, लगभग 20 राज्यों में श्री राजपूत करणी सेना का विस्तार हो चुका है। पूरे देश के लोग, जहां जम्मू कश्मीर से भी, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार से ट्रेन की एक बोगी बुक हो चुकी है यहाँ पर आने के लिए, दिल्ली से, हरियाणा से छोटी गाड़ियों के अंदर, गुजरात से, मध्य प्रदेश की धरती से और दक्षिण से भी, साउथ में भी जहाँ क्षत्रिय रहते हैं, जहाँ खुददार हिंदुस्तानी रहते हैं, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, वहाँ से भी लोग इस धरती को नमस्कार करने के लिए आएंगे।
आपके इस मंच पर कोई कांग्रेस का या बीजेपी का बड़ा लीडर?
राजनीतिक दुशाले उतार कर इस मंच पर सामाजिक व्यक्ति जो भी पधारे उन सब का अभिनंदन है, क्योंकि समाज सर्वप्रथम है, पार्टियां बाद में है। राजनीतिक दुशाले उतार कर सामाजिक व्यक्ति सब कोई वहां जो भी पधारे उन सभी का अभिनंदन है।
आपके साथ खड़े हुए हैं, जैसे ये तो डैन के अधिकारी हैं हमारे जयदीप सिंह जी चुंडावत, आप भी अपना परिचय देकर दो दो शब्द सभी
प्रभारी हमारे प्रभारी है।
जयदीप सिंह चुंडावत, उदयपुर संभाग प्रभारी, राजपूत करणी सेना। मेरा सिर्फ सभी समाजजनों से और स्वजातीय बंधुओं से सिर्फ निवेदन है कि तेईस तारीख को, तेईस सितंबर को आज़ाद भारत का सबसे बड़ा राजपूतों का सम्मेलन होने जा रहा है, जिसमें उसके बाद हमारा समाज किस दिशा में जाएगा, हमें किस तरफ अपनी गतिविधियां बढ़ानी है, उसके ऊपर निर्णय लिया जाएगा। तो मेरा सभी समाज बंधुओं से, समाजजनों से आग्रह है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में तेईस तारीख को चित्तौड़गढ़ पधारें। धन्यवाद।
कुलदीप सिंह ताल, प्रदेश उपाध्यक्ष श्री राजपूत करणी सेना।
विवेक सिंह छाड़ी, प्रदेश प्रभारी हरियाणा। मेरा सभी भाई लोगों से निवेदन है कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में तेईस तारीख को पधारे, क्योंकि तेईस तारीख को चित्तौड़गढ़ इतिहास रचने जा रहा है और कहीं ऐसा ना हो कि इस ऐतिहासिक लम्हे में आप लोग चूक जाएं और फिर आपको पछताना पड़े। तो मेरा सभी से निवेदन है कि तेईस तारीख को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में चित्तौड़ पहुँचें।
कुलदीप सिंह पारडी। मेरा सभी स्वजातीय बंधुओं से यही निवेदन है कि तेईस सितंबर को चूक ना जाए, एक दिन समाज के लिए निकाले और एक दिन के लिए आप सभी चित्तौड़ पहुँचे और ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पहुँचे। शक्ति दादा का हार्दिक अभिनंदन है इस मेवाड़ की धरती पे। विवेक दादा का भी हार्दिक अभिनंदन।
जय हिंद, जय मेवाड़। प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.